Hello friends, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Success Path पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आज की इस वीडियो में हम objective question की सीरीज़ में सर्वे के जो क्वेश्चन है उसको हम कवर कर रहे हैं। इसके पहले आपका building material के जितने भी objective question बनते हैं, प्रत्येक चैप्टर वाइज सारे क्वेश्चन कवर हो चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। अभी हमारा सर्वे की जो सीरीज चल रही है इसमें आपका एक चैप्टर कवर हो चुका है लैंड सर्वे का, ये उसमें जितने भी objective question थे वो कवर हो चुके हैं। अभी हम सेकंड चैप्टर देख रहे हैं, Chain Survey को देखेंगे और इसमें जितने objective question बनेंगे उसको हम दो या तीन पार्ट में कवर करेंगे। तो इसी तरह से आपकी सीरीज चलती रहेगी और CIVIL ENGINEERING से रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट होते हैं उन सभी सब्जेक्ट के हम जो भी objective question बनते हैं चैप्टर वाइज उसको कवर कराया जाएगा यहाँ पर। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चलिए हम आज के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। आज हम देखेंगे सर्वे के जो भी क्वेश्चन है आपको दो तीन पार्ट में मिल जाएंगे। जितने भी क्वेश्चन आपके Chain Survey से बनते हैं objective question, ये क्वेश्चन केवल प्रैक्टिस के लिए नहीं है, ये किसी ना किसी एग्जाम में पूछे पूछे हुए क्वेश्चन है। ऑल इंडिया के एई और जेई में जो एई और जेई लेवल का जो भी एग्जाम होता है सिविल से रिलेटेड, उसमें ये पीछे पूछे हुए सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो Chain Survey के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको हम देखेंगे, लेकिन दो या तीन पार्ट में दे, देखेंगे। आज के फर्स्ट पार्ट में हम क्वेश्चन नंबर 60 से 90, यानी कि इसके पहले जो 59 तक का क्वेश्चन था आपका, वो हमारा था फर्स्ट चैप्टर का 1 से 59 तक, और फिर हमारा 60 से जो 90 है यहाँ से स्टार्ट हो रही है सीरीज हमारी Chain Survey की। पहले हम देखेंगे पहले पार्ट में 30 क्वेश्चन, उसके बाद भी हम इसके क्वेश्चन को देखते रहेंगे। चलिए हम देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। पहला क्वेश्चन हमारा है, एक सर्वेयर बिंदु यक्स एवं बिंदु वाई के अंतर को उत्थान P मानता है जिसकी ढाल S है, ढाल सुधार की गणना का सूत्र क्या होगा। इसमें फार्मूला आपसे पूछा जाता है। एक सर्वेयर बिंदु यक्स एवं बिंदु वाई के अंतर को उत्थान P मानता है जिसकी ढाल S है, ढाल सुधार की गणना का सूत्र क्या होगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं, जब सर्वेयर बिंदु यक्स एवं बिंदु वाई के अंतर का उत्थान P मानता है जिसकी यस ढाल है, तो ढाल सुधार की गणना का सूत्र आपका होता है P square by two S. ढाल सुधार की गणना का जो करेक्शन हमारा होता है वो हमारा P square by two S होता है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। इसी तरीके से इसके बारे में हम डिटेल देख सकते हैं कि खिंचाव या तनन सुधार का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, ये भी आपसे पूछा जाता है एग्जाम में। C P equal to P minus P zero upon A into E into L, यहाँ से हो जाएगा। यहाँ से आपका सैग जो करेक्शन होता है झोल सुधार का C S G W square L upon चौबीस पी स्क्वायर, यहाँ पर W equal to W L के बराबर होता है। तो ये आपका एक फार्मूला है।
इसी तरह से आपका ताप सुधार का है टेम्परेचर करेक्शन में C T equal to L alpha T M minus T zero. तो यहाँ से आपके जो दो तीन फार्मूले ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, सारे से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। इन सभी जो भी फार्मूले आपके दिए गए हैं इन सभी से एक एक क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, कभी इस पे पूछ लिया तो कभी इस पे पूछ लिया। तो इस इस सभी जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको भी आप नोट करके रखिएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं अप्रत्यक्ष ऋजुरेखन के लिए आवश्यक ऋजुरेखन छड़ों की संख्या कितनी होती है। ऋजुरेखन मीन्स हमारा होता है रेंजिंग, रेंजिंग की ये हिंदी है जिसको हम ऋजुरेखन बोलते हैं हिंदी में। तो अप्रत्यक्ष रेंजिंग के लिए आवश्यक रेंजिंग रॉड्स की संख्या, ऋजुरेखन छड़ों का मतलब है रेंजिंग रॉड्स की संख्या कितनी होती है इनडायरेक्ट रेंजिंग के लिए। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, चार रेंजिंग रॉड की जरूरत हमको पड़ती है। इनडायरेक्ट रेंजिंग के लिए हमको कितनी रेंजिंग रॉड्स की जरूरत पड़ती है, तो चार रेंजिंग रॉड्स की जरूरत पड़ती है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। यहाँ से हम देख सकते हैं सर्वेक्षण स्टेशनों की दूर से पहचान के लिए तथा भूमि पर सर्वेक्षण रेखा डालने व इसकी सीधाई की जांच के लिए आरेखन दंड यानी कि रेंजिंग रॉड प्रयोग किया जाता है। यह 30 एम एम व्यास का गोलाकार तथा दो से तीन मीटर लंबा दंड होता है। रेंजिंग रॉड की जो लंबाई होती है दो से तीन मीटर होती है। पहचान के लिए इसे 0.20 मीटर की ऊर्ध्वाधर पट्टियों में एकांतर में काले या सफ़ेद रंग में रंग दिया जाता है। सर्वेक्षण हेतु अप्रत्यक्ष आरेखन में चार आरेखन छड़ों की आवश्यकता होती है। इनडायरेक्ट रेंजिंग के लिए हमको चार रेंजिंग रॉड्स की जरूरत पड़ती है और जो रेंजिंग रॉड हमारा होता है इसकी जो लंबाई है दो से तीन मीटर होती है और इस पर जो ये लाइनिंग बनी होती है, एक एक स्ट्रिप बनी होती है, ये हमारा इसका जो कलर दिया है काले या सफ़ेद और इसकी जो यहाँ पर लंबाई दी गई है 0.2 मीटर की ये होती है। देखिए पहचान के लिए इसे 0.20 मीटर की ऊर्ध्वाधर पट्टियों में एकांतर काले सफ़ेद रंग में रख दिया, जो कलर आपका किया गया जाता है। तो एक पट्टी जो होती है 0.20 मीटर की होती है, 20 सेंटीमीटर की होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं एक पुराने नक्शे का संकोचन कारक चौबीस बटे पच्चीस है और आर एफ आपका इतना दिया हुआ है, तो नक्शे के लिए संशोधित परिमाण क्या होगा। कारक दिया है, आर एफ दिया है, संशोधित परिमाण आपको पता करना है। तो यहाँ से देखिए पुराने नक्शे का संकोचन जो श्रिंकेज दिया आपका चौबीस बटे पच्चीस दिया है और जो आपका संशोधित निरूपक भिन्न है वो आपको निकालना है और पहले से आपका एक आर एफ का मान दे दिया है एक बटे चौबीस सौ। तो यहाँ से हम संशोधित निरूपक भिन्न निकाल लेंगे, shrinkage factor into incorrect scale. Shrinkage factor आपका ये दिया है चौबीस बटे पच्चीस और इनकरेक्ट स्केल आपका दिया है एक बटे चौबीस सौ। तो यहाँ से हम रखेंगे, इसको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ से हमारा जो संशोधित आपका निरूपक भिन्न होगा, आर एफ का मान होगा, वो हमारा पता चल जाएगा एक बटे पच्चीस सौ। तो यहाँ से बी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं मुख्य सर्वेक्षण रेखाओं पर कुछ स्थिर स्टेशनों को जोड़ने वाली रेखा होती है। मुख्य सर्वेक्षण जो मेन आपकी सर्वे लाइन होती है उसमें कुछ स्थिर स्टेशनों को जोड़ने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं? तो टाई लाइन इनको बोलते हैं। सहायक रेखा होती है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है। इसमें ये चारों जो रेखाओं का नाम दिया गया है, ये सभी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो मुख्य सर्वेक्षण रेखाओं रेखाओं पर सर्वेक्षण उप स्टेशनों को जोड़ने के लिए प्रयोग की जाने वाली रेखा टाई रेखा कहलाती है। यह रेखा क्षेत्र के भीतरी भागों जो मुख्य रेखा से दूर पड़ते हैं की स्थिति ज्ञात करने के लिए प्रयोग की जाती है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, यदि किसी मैदान जिसका क्षेत्रफल तैंतीस हज़ार छः सौ मीटर स्क्वायर है कि मानचित्र पर लंबाई और चौड़ाई क्रम से ये दी गई है बारह सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर, पैमाने का निरूपक भिन्न आर एफ का मान आपको निकालना है। आर एफ से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्केल से रिलेटेड, तो इसको आप जरूर ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर क्षेत्रफल दिया हुआ है, लंबाई चौड़ाई दी हुई है और आपको आर एफ का मान पूछ रहा है। यहाँ पर देखिए मैदान का क्षेत्रफल दिया हुआ है, मानचित्र पर लंबाई, मानचित्र पर चौड़ाई। तो मानचित्र पर लिया गया माप का क्षेत्रफल क्या होगा? जो मानचित्र पर लंबाई चौड़ाई ली गई थी उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? तो लंबाई और चौड़ाई का मल्टीप्लाई कर देंगे और उसका क्षेत्रफल हमारा मिल जाएगा zero point zero zero eight four metre square. ये तो आपका फील्ड का क्षेत्रफल था जो डायरेक्ट दे दिया गया है, लेकिन जो मानचित्र का क्षेत्रफल है वो डायरेक्ट न देकर उसकी लंबाई और चौड़ाई दी गई है। तो यहाँ से हम मानचित्र का क्षेत्रफल निकाल लेंगे पहले, और जो फील्ड का क्षेत्रफल होगा उसके इक्विवेलेंट करेंगे हम, दोनों को आपस में हम बराबर करेंगे। और यहाँ से हम सॉल्व करके, जैसे यहाँ से आपका एक मीटर स्क्वायर का मान आ गया, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो यह चालीस लाख मीटर स्क्वायर आ गए, और ये मीटर स्क्वायर में है तो इसको हम चेंज करने के लिए मीटर में कन्वर्ट करने के लिए दोनों का हम क्या करेंगे, वर्गमूल ले लेंगे। तो आपका मीटर स्क्वायर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और ये आपका चालीस लाख का जो होगा दो हज़ार मीटर आ जाएगा, और यही हमारा आर एफ हो जाएगा one is to two thousand. ये आपका आर एफ का मान हो गया। तो यहाँ से हम ऐसा निकाल सकते हैं, यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका डी सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं one is to one thousand पैमाने वाले मानचित्र ए और one is to five thousand पैमाने वाले एक अन्य मानचित्र बी के संबंध में कौन सा कथन सही है। दो आपका दिया गया स्केल और इसमें से पूछा जा रहा है कि कौन सा आपका सही है। कथन दिए गए हैं चार, पहले हम कथन को पढ़ते हैं। पहला हमारा दिया गया मानचित्र ए मानचित्र बी की तुलना में बृहद पैमाना मानचित्र है। दूसरा आपका दिया है मानचित्र बी मानचित्र ए की तुलना में बृहद पैमाना मानचित्र है। फिर तीसरा हमारा है मानचित्र बी मानचित्र ए की तुलना में अधिक विस्तृत मानचित्र है, या फिर उपयुक्त उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ से हम पहले सॉल्व करके देखेंगे। देखिए, यदि किसी नक्शा को तब बड़ा कहेंगे जब उसका आरएफ बड़ा हो।
यहाँ से ये पॉइंट आप याद रखेंगे हमेशा के लिए, क्योंकि आरएफ और स्केल से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, पूछे जाते हैं आपके सर्वे में। तो किसी नक्शा को तब बड़ा कहेंगे जब उसका आरएफ बड़ा होगा, और जब किसी नक्शा को तब छोटा कहेंगे जब उसका आरएफ छोटा होगा। यानी कि जब आरएफ का मान छोटा हो तो वो नक्शा आपका छोटा कहलाएगा, जब आरएफ का मान बड़ा हो तो नक्शा आपका बड़ा कहलाएगा। तो यहाँ से देखते हैं ए के लिए और बी के लिए। ए का क्या आरएफ का मान दिया है, बी का क्या दिया है। यहाँ से हम आरएफ निकाल लेंगे। यहाँ से जब निकालते हैं हम पॉइंट में, अगर ऐसे आपका रेशियो में है तो यहाँ से क्लियर नहीं होता कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा। तो इसमें आपको ये लगता है कि जिसका ये पाँच हज़ार दिया है और ये एक हज़ार है, तो आपको लगेगा कि ये बड़ा है, लेकिन हम पहले इसको पॉइंट में कन्वर्ट करेंगे यहाँ से, तो zero point zero zero one और आर एफ इसका मान आ जाएगा zero point zero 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 two. तो कौन सा बड़ा आपका है, आर एफ ए बड़ा है आपका। यहाँ पर देखिए zero point zero zero one बड़ा है zero point zero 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 two से। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया, यानी कि जिसका आर एफ, जिसका आपका नक्शे को तब बड़ा कहेंगे जब उसका आर एफ बड़ा होगा। तो ये यहाँ से एक आपका बड़ा है तो R F A is greater than R F B, नक्शा ए नक्शा बी से बड़ा है। यहाँ से आपका क्लियर हो गया। तो यहाँ से ए ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। मानचित्र ए मानचित्र बी की तुलना में बृहद पैमाना मानचित्र है। नेक्स्ट हम देखते हैं, सुआधारित स्थिति में किसी त्रिभुज का कोई भी कोण कितने डिग्री से कम नहीं होना चाहिए। जो आपका in a well condition triangle one angle should not be less than. जो हम ट्रायंगल बनाकर जो सर्वे करते हैं उसमें जो त्रिभुज होता है उसका कोई भी कोण किससे कम नहीं होना चाहिए, कितने डिग्री से कम नहीं होना चाहिए। ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ से आपका तीस डिग्री होता है, बिल्कुल इसको रट लीजिएगा, तीस डिग्री से कम नहीं होना चाहिए कोई भी कोण। सुआधारित स्थिति में किसी भी त्रिभुज का कोई भी कोण तीस डिग्री से कम नहीं होना चाहिए, मिनिमम है ये। तो आपका जो त्रिभुज बना के हम सर्वे करते हैं, किसी भी क्षेत्र को त्रिभुज के त्रिभुज के पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, तो इस त्रिभुज का जो कोई भी कोण है तीस डिग्री से कम नहीं होना चाहिए। मिनिमम आपका तीस है और मैक्सिमम आपका एक सौ बीस होता है। तो ये भी आप लिमिट याद रखिएगा, तीस डिग्री से एक सौ बीस डिग्री के बीच में होना चाहिए, मिनिमम तीस और मैक्सिमम एक सौ बीस। तो ये आपसे पूछा जाता है इसकी लिमिट। जरीब सर्वेक्षण में सर्वेक्षण करते समय सुआकारी त्रिभुज का कोई कोण तीस डिग्री से कम तथा एक सौ बीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसे माप लेने में आसानी रहती है तथा नक्शा बनाने में परिशुद्धता मिलती है। तो ये आपका बिल्कुल इंपॉर्टेंट लाइन है, आप याद रखिएगा कि जो भी हम त्रिभुज बनाकर सर्वे करते हैं तो उस त्रिभुज का कोई भी कोण तीस डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और एक सौ बीस डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्नलिखित में से सबसे लंबी क्या है? आधार रेखा, टाई रेखा, चेक रेखा या फिर आधार एवं टाई रेखा। तो सबसे लंबी जो रेखा होती है आपकी आधार रेखा ही होती है। ये ऑप्शन सही है और ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है आपसे एग्जाम में। इसको हम देखेंगे आगे कि आधार रेखा क्या होती है, टाई लाइन क्या होती है आपकी, इसी तरह चेक लाइन क्या होती है। तो सारी चीज़ों को हम फिगर की मदद से देखेंगे। यहाँ पर देखिए आधार रेखा आपकी क्या है? सर्वेक्षण रेखाओं के ढांचे में सबसे बड़ी आधार रेखा होती है। सर्वेक्षण कार्य पूरा ढांचा इसी पर आधारित होता है। यह आधार रेखा सर्वेक्षण क्षेत्र के मध्य में डाली जाती है, जबकि टाई लाइन का प्रयोग उप स्टेशनों को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह रेखा आधार रेखा से छोटी होती है तथा क्षेत्र के भीतरी भागों में जो बिंदु मुख्य रेखा से दूर पड़ते हैं की स्थिति पता करने के लिए स्पष्ट करने तथा विस्तृत विवरण लेने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ से हम डिटेल में देखेंगे कि चेक लाइन क्या होती है, टाई लाइन क्या होती है, मेन लाइन क्या होती है और बेस लाइन क्या होती है। तो सबसे लंबी जो रेखा होती है आपकी आधार रेखा होती है, ये आप याद रखेंगे। यहाँ से देखिए एक फिगर दिया हुआ है आपका ए बी सी और डी। यहाँ से जो लाइन बनी हुई है, ये जो बाहर बाहर की लाइन है, ये मेन लाइन है आपकी, जो बाहर की लाइन है वो मेन लाइन हो गई। इसी तरह से ये जो ये एक लंबी रेखा ये ए और सी को मिल रही है, यही आपकी आधार रेखा होती है, आधार बेस लाइन यही है और ये आपकी सबसे लंबी रेखा होती है, सबसे लंबी रेखा है इसमें। फिर हमारा टाई लाइन क्या होता है, जो ये बेस लाइन है इससे जो आ, कुछ पॉइंट दूर होते हैं उसको मिलाने के लिए जो रेखा हम डालते हैं यहाँ पर, वो हमारी टाई टाई लाइन कहलाती है। ये जो यहाँ से यहाँ तक रेखा डालेंगे, यहाँ पर कोई पॉइंट है इसको मर्ज मिलाने के लिए इस आधार रेखा से, तो ये लाइन जो आपकी होगी यही आपकी टाई लाइन कहलाती है। चेक लाइन क्या होती है, यहाँ से जब चेक करते हैं इधर और एक इधर, ये लाइन आपकी क्या होती है, चेक लाइन होती है। जो बीच में होती है ये वाली लाइन, ये सबसे बड़ी होती है और ये आपकी आधार रेखा कहलाती है। तो यहाँ से आप बिल्कुल याद रखिएगा, ये आपकी मेन लाइन है, ये वाली आपकी आधार लाइन है, आधार रेखा है, ये आपकी चेक लाइन है और जो ये उप स्टेशनों को मिला रही है वो आपकी टाई लाइन है। तो इस सारे पॉइंट को याद रखेंगे, सारे सभी पॉइंट से आपके रिलेटेड क्वेश्चन मिल सकते हैं। देखिए, सर्वेक्षण कार्य के ढांचे की शुद्धता तथा आरेखन की यथार्थता की जांच करने के लिए जांच रेखा का प्रयोग किया जाता है। यह प्राय त्रिभुज के शीर्ष से निकाली जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं, वह रेखा जो कि एक चेन सर्वेक्षण में शुद्धता से मापी जाती है वह है। चेन सर्वेक्षण में शुद्धता से कौन सी रेखा मापी जाती है? तो बेस लाइन यानी कि आधार रेखा। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, सौ कड़ियों वाली एक जंजीर यानी कि चेन से एक रेखा की लंबाई मापने में 2000 कड़ियां पाई गई। यदि जंजीर 0.5 कड़ी छोटा था तो रेखा की वास्तविक लंबाई ज्ञात कीजिए। इस तरीके के क्वेश्चन आपको बहुत मिल जाते हैं जो न्यूमेरिकल टाइप के हैं आपके Chain Survey से। इसको भी आप ध्यान से देखिएगा। सौ कड़ियों वाली एक चेन से बोला जा रहा है, एक जंजीर से एक रेखा की लंबाई मापने में 2000 कड़ियां पाई गई, लेकिन बाद में पता चला कि जंजीर जो आपकी थी वो आपकी 0.5 कड़ी छोटी थी, तो रेखा की वास्तविक लंबाई ज्ञात कीजिए। यहाँ से हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे जरीब की शुद्ध लंबाई क्या है, एल वन सौ कड़ी थी। जरीब की अशुद्ध लंबाई क्या थी, 0.5 कड़ी छोटी थी, तो सौ में से हम घटा लेंगे, तो यहाँ से आपका जाएगा आ जाएगा निन्यानवे दशमलव पाँच कड़ी। इस तरीके से हम नापी गई अशुद्ध दूरी, इससे हम मापे थे सौ कड़ी से, तो आपकी दो हज़ार कड़ी मिली थी। और ये जो लंबाई थी आपकी अशुद्ध लंबाई थी, क्योंकि बाद में पता चला जीरो पॉइंट फाइव कड़ी छोटी है, तो जो शुद्ध लंबाई आपकी आ गई निन्यानवे दशमलव पाँच, इससे अगर नापते तो आपका जो माप आता वो सही आता, लेकिन हम मापे किससे थे, सौ वाले से, तो यहाँ से जो मान आया था दो हज़ार कड़ी, ये भी आपकी अशुद्ध दूरी होगी। तो फिर हम क्या करेंगे, नापी गई शुद्ध दूरी आपकी क्या हो जाएगी, यहाँ से जो फार्मूला होता है L one D one into equal to L two D two, यानी कि एल वन जो मान लीजिए शुद्ध लंबाई है, शुद्ध दूरी है, फिर अशुद्ध लंबाई अशुद्ध दूरी, दो ऐसे मिलते हैं मान आपके। तो यहाँ से हम तीन मान आपको पता होंगे, एक आपको फाइंड करना होता है। तो यहाँ से आपको देखिए क्या पता है, एल वन का मान पता है, शुद्ध लंबाई पहले हमारी सौ कड़ी थी, लेकिन बाद में जीरो पॉइंट फाइव कड़ी छोटी पाई गई, तो एल टू आपका क्या हो गया निन्यानवे दशमलव पाँच। डी टू आपका यानी कि अशुद्ध दूरी जो दिया है ये सही दूरी नहीं है, आपकी गलत दूरी मापी गई थी दो हज़ार कड़ी, और जो शुद्ध दूरी है वो आपको निकालना है। तो डी डी वन का मान निकालना है, तो यहाँ से हम एल वन का मान रख देंगे, एल टू का मान, डी टू का मान, यहाँ से डी वन का मान हम निकाल लेंगे L two D two upon L one. यहाँ से डी वन का मान निकालना है तो L two D two upon L one हो जाएगा, सारे मान हम यहाँ फिल करेंगे और यहाँ से हमारा डी वन का मान आ जाएगा उन्नीस सौ नब्बे कड़ी, यानी कि जब हम इससे नापते अगर सही जो आपकी शुद्ध लंबाई थी अगर ये छोटी ना होती तो आपकी आती जो आंसर सही आता आपका उन्नीस सौ नब्बे आता, लेकिन यहाँ पर कुछ ज़्यादा आ गया था, दो हज़ार कड़ी आ गई थी। तो इस तरीके से हम शुद्ध दूरी निकाल लिए। यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है तो ऐसे हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नब्बे कड़ी।